हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। आज हम करेंगे September लास्ट वीक के इंपॉर्टेंट Current Affairs. तो जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको बता दूं, कल ही आप लोगों को अक्टूबर फर्स्ट वीक के Current Affairs भी मिल जाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आएगी तो इसको लाइक करके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा। September महीना खत्म हो चुका है, अक्टूबर शुरू हो चुका है और हमारे साथ जो जम्मू कश्मीर से बच्चे तैयारी कर रहे हैं, आप लोगों के लिए Mock Test शेड्यूल हम लोग लेके आ चुके हैं। पहले टेस्ट आप लोगों को ये ऑलिव बोर्ड की ऐप पे देने थे, ये फ्री फ्री टेस्ट हैं दोनों, आप लोग इनको अटेम्प्ट कर सकते हैं। इनका एनालिसिस वीडियो भी मैं बहुत जल्द लेके आऊंगा। साथ ही साथ जो वीएलडब्ल्यू की तैयारी कर रहे हैं, आपका ये टेस्ट अपलोड हो चुका है और Finance अकाउंट असिस्टेंट का टेस्ट नंबर सिक्स भी अपलोड हो चुका है। Finance अकाउंट असिस्टेंट के लिए और JKPSI के लिए हमारी बुक्स आई हैं, जिसमें आप लोगों को आ, सारा जो है MCQs around one thousand plus MCQs मिल जाएंगे। आप इसको अमेजॉन या फिर फ्लिपकार्ट से ऑर्डर कर सकते हैं। आपको दोनों के लिंक हम लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे दे देंगे, या फिर अगर आप वहां पे सर्च करेंगे तो भी आपको दिख जाएगा। और साथ ही साथ अगर आपको इनमें से कोई भी टेस्ट सीरीज या कोर्स चाहिए, आप लोग TRIPLE S की ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, वहां पे आपको ये हर एक चीज मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। अभी हाल ही में United Nation International Day of Peace मनाया गया है, जो कि कब ऑब्जर्व किया जाता है? देखो, इंटरनेशनल डे ऑफ पीस हर साल ऑब्जर्व किया जाता है 21 September को। पहला पॉइंट तो ये याद रखिएगा। ये कौन ऑब्जर्व करता है? यूनाइटेड नेशंस के द्वारा ऑब्जर्व किया जाता है इंटरनेशनल डे ऑफ पीस। लेकिन इसकी इस बार थीम क्या थी? इसकी थीम थी इस बार एंड रेसिज्म बिल्ड पीस। तो ये याद रखना, इस बार की ये थीम थी। अगर बात करें यूएन जनरल असेंबली की, तो इस समय जो मतलब इसको बनाया कब गया था? यूनाइटेड नेशन को बनाया गया था 1945 में, यानी कि 1945 में। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क यूएसए में। तो ये पॉइंट्स याद रखिएगा, ये पेपर में पूछे जाते हैं। इंटरनेशनल पीस डे जो है ये कब मनाया गया है? ये मनाया गया है 21 September के दिन। ठीक, नेक्स्ट पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड की अगर हम बात करें, अभी हाल ही में September के महीने में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अनाउंस करा है एक प्लान, जिसके तहत लॉन्च किया जाएगा प्रधानमंत्री promotion of alternate nutrients for agriculture management योजना, जिसका नाम क्या है? पीएम प्रणाम। अब यहां पे देखो, आपको ये जो नाम है इसको याद रखना है। बहुत बार डायरेक्ट क्वेश्चंस इस तरीके से बनते हैं कि जो योजना या जो लॉन्च की गई है ये किस मिनिस्ट्री के द्वारा की गई है, ये तो आपको बताना है। आप इसको गेस भी कर सकते हैं, आपको अगर इसको गेस भी करेंगे तो भी मैं मान के चल रहा हूं कि आप लोग इसका आंसर सही कर देंगे। अब देखो किया क्या गया है यहाँ पे, ये जो प्रणाम स्कीम लॉन्च की गई है इसके तहत कोशिश की जाएगी जो केमिकल फर्टिलाइजर्स को यूज किया जाता है उसको कम किया जाए। तो अब यहाँ से आप लोग इसको गेस भी कर सकते हैं कि किस मिनिस्ट्री के द्वारा किया गया है। ये ministry of chemical and fertilizers के द्वारा ही किया गया है। अब एग्जाम में क्वेश्चन किस तरीके से बनता है? एग्जाम में क्वेश्चन ये बन सकता है कि अभी हाल ही में ministry of chemicals and fertiliser ने एक स्कीम को लॉन्च किया है जिसके तहत कोशिश की जाएगी कि जितना भी केमिकल और फर्टिलाइजर्स का यूज होता है उसको कम कर दिया जाए। ऑप्शन में आपको इस तरीके से मिल जाएंगे, पीएम प्रणाम, पीएम, इसी तरीके के नाम बना के दे दिए जाएंगे। तो याद रखना ये ministry of chemical and fertilizers ने किया है और क्यों किया है ये भी याद रखना। साथ ही साथ अगर पूछा जाए ministry of chemical and fertilizers के इस समय मिनिस्टर कौन है, तो इस समय इसके मिनिस्टर है मनसुख मांडविया जी। ठीक है, ये राज्यसभा मेंबर है, कहां से? गुजरात से, तो ये भी याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड की अगर हम बात करें, अभी हाल ही में आ, कौन सी स्टेट ऐसी है जो इंडिया की पहली डुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व जहां पे आपको देखने को मिलेगा? इंडिया का पहला डुगोंग कंजर्वेशन रिजर्व जो है ये कहाँ पे है, पहला रिजर्व बना है। अब देखो पेपर में क्या होता है, अभी आप लोगों ने देखा था कि टाइगर रिजर्व पे क्वेश्चन मैंने आपको बताया आ, पूछे जा सकते हैं। जो पेपर में आप लोग देखते हैं टाइगर रिजर्व के ऊपर क्वेश्चन पूछे हैं, आपके नेशनल पार्क पे पूछे गए हैं, ये कौन से आते हैं? ये वही आते हैं ज्यादातर जो आपके Current Affairs में होते हैं। तो इनको याद रखना। डायरेक्ट क्वेश्चन में ये नहीं पूछा जाएगा कि पहली स्टेट कौन सी है जिसको मिला है, पेपर में डायरेक्ट आएगा पहला ड्यूगोंग कंजर्वेशन रिजर्व कहाँ पे है, तो ये तमिलनाडु में बनाया गया है, जिसको आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये पहला बनाया गया है, तमिलनाडु को ये मिला है। तो ये अपने आप में ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब भी कोई चीज़ पहली बार होती है ये आपके पेपर में पूछी जाती है। अगर रामसर साइट्स पूछी जाएंगी कितनी है, रामसर साइट्स टोटल कितनी है इस समय इंडिया में? 75। क्यों? क्योंकि टारगेट था 75 साल की जो हमारी सेवेंटी फिफ्थ ईयर जो अमृत महोत्सव मना रहे थे उसमें 75 यहाँ पे ऐड की जाए। ठीक है, पेपर में एक क्वेश्चन पूछा जाएगा अगर आपसे कि जे एंड के में कितनी रामसर साइट्स है, तो जे एंड के में अब रामसर साइट्स 5 है। होमवर्क क्या है, कमेंट बॉक्स में इन सबके नाम लिख के बताना, और ये भी साथ साथ बता देना कि किस स्टेट में सबसे ज्यादा रामसर साइट्स हैं इंडिया में। इंडिया की बात की जा रही है, ठीक है। ये दो होमवर्क है, कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ के ऊपर आते हैं। अभी हाल ही में कौन सा इनिशिएटिव है जिसको इंडिया ने हाल ही में, जिसकी वजह से 2022 का United Nation Interagency Task Force and WHO special programme on primary health care award जीता है अंडर नेशनल हेल्थ मिशन के तहत। तो कौन सा इनिशिएटिव था इंडिया का जिसके लिए इंडिया को ये अवार्ड मिला है? ये अवार्ड है इंडिया का इंडिया हाइपरटेंशन कंट्रोल इनिशिएटिव। इस इनिशिएटिव के लिए इंडिया को ये अवार्ड मिला है।
ठीक है, तो इसको पहले याद रखना। इसके अलावा अगर हम बात करें, इस अवार्ड में कोशिश की गई थी कि रिकग्नाइज किया जाए अचीवमेंट्स को जो 2021 के में करी है मल्टी सेक्टरल एक्शन के तहत। तो ये पहला पॉइंट आप लोग याद रखिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा कि किस कैटेगरी में इंडिया को मिला है, किस इनिशिएटिव के लिए मिला है, तो ये मिला है इंडिया हाइपरटेंशन कंट्रोल इनिशिएटिव के तहत। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की अगर हम बात करें, अभी हाल ही में इंडिया ने अपना पहला फर्स्ट, मतलब अगर बात की जाए मोटो जीपी यानी ग्रां प्री मोटरसाइकिल रेसिंग जो है, ये वर्ल्ड चैंपियनशिप रेस थी जिसको अभी हाल ही में किया है, किस जगह पे हुआ और इसका नाम क्या है ये याद रखना, और इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट आप लोग मान के चल सकते हैं। आपको जो स्पोर्ट्स सेगमेंट से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ना पेपर में, ज्यादातर वो क्या बनते हैं, ज्यादातर वो आते हैं जब भी कोई फीमेल या विमेन एथलीट बहुत एक्सट्रीमली अच्छा परफॉर्म करती है। हमने देखा था JKPSI में क्वेश्चन पूछा गया था अंशु मलिक के ऊपर, वैसे ही रानी रामपाल पे भी क्वेश्चन आया है, मिताली राज पे भी आया है। अगर कोई भी विमेन एथलीट ऐसी है जो कि मेडल जीतती है या फिर कोई बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी परफॉर्म करती है, जैसे भी रिसेंटली माउंट एवरेस्ट क्लाइंब करा है एक ने, तो इनके नाम आपको पहले याद रखने हैं। इसके अलावा स्पोर्ट्स कैटेगरी में क्या बनते हैं आपको याद रखने हैं वेन्यूज, कि कहाँ कहाँ पे कौन कौन सा इवेंट हुआ है। जैसे टोक्यो 2020 कहाँ पे हुआ था, ये टोक्यो में हुआ था। कौन सा एडिशन था, थर्टी सेकेंड एडिशन था। ये सब बेसिक चीजें आपको पता होनी चाहिए। अब साथ ही साथ यहाँ पे बात करते हैं, ये इंडिया का पहला मोटो जीपी ग्रां प्री था, ठीक है। तो ये अपने आप में ही बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ग्रां प्री अगर हम बात करें, इसका नाम था जो 2023 का था, ये कहाँ पे हुआ है, किस जगह पे मेड इन मोटो जीपी रेस जो 2023 की है वो कंडक्ट करवाई जाएगी, तो ये करवाई जाएगी Buddh international circuit greater Noida में, यानी कि उत्तर प्रदेश में ये होगा। ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना, पेपर में डायरेक्ट ये क्वेश्चंस आ सकते हैं जो एज इट इज उठ के आते हैं पेपर में, तो ये आपको पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं वर्ल्ड रोज डे, यानी कि जिसको हम day for welfare of cancer patient भी कहते हैं, ये हर साल ऑब्जर्व किया जाता है किस डेट को, वर्ल्ड रोज डे कब ये ऑब्जर्व किया जाता है। और इसका मेन जो है यहाँ पे वर्ल्ड रोज डे की अगर बात की जाए तो इसका इस बार जो मनाया गया है किस डेट को मनाया गया है, तो ये हर साल 22 September के दिन मनाया जाता है, ताकि जो अवेयरनेस है ये एनकरेज कर सके, एक्नॉलेज को कैंसर सर्वाइवर्स जो हैं अक्रॉस द वर्ल्ड उनके लिए ये मनाया जाता है। तो वर्ल्ड रोज डे अगर पूछा जाएगा या फिर day for welfare of cancer patient, ये होता है 22 September के दिन, ठीक। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की अगर हम बात करें, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की करें, which one of the following state recently signed the status combined reciprocal common transport agreement, जिसको CRCTA भी कहा जाता है, for state contract carriage and state carriage among the governments. तो अभी हाल ही में किसने ये साइन किया है? आ, तो ये आ, जो अभी, और एक और चीज बता दूं आपको, एक सेकेंड रुकिएगा। 22 September को एक और दिन मनाया जाता है जिसको हम लोग वर्ल्ड राइनो डे भी कहते हैं। ठीक है, अगर कभी पूछा जाएगा वर्ल्ड राइनो डे भी कब होता है तो सेम इसी दिन होता है। इसकी थीम भी याद रख लेना, इसकी थीम थी फाइव राइनो स्पीशीज फॉर एवर। ठीक है, तो ये भी याद रखना, ये भी आपका 22 को ही मनाया जाता है। नेक्स्ट पे आ जाइए। अभी हाल ही में आपके सामने, एक सेकेंड रुकिएगा जी, अभी हाल ही में किसने ये साइन किया है, आ, किस किस ने मिलकर साइन किया है ये CRCTA है। ये मैंने आपको एक बार पहले भी Current Affairs में बताया था। तो बेसिकली यहाँ पे चार ऐसी सिटी स्टेट्स हैं या फिर सिटीज हैं जिन्होंने मिलकर ये करा है। कौन कौन सी आती है? हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और दिल्ली। ठीक है, एनसीटी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर है। इन चारों ने मिलकर एक पैक्ट को साइन किया है पैसेंजर व्हीकल मूवमेंट के तहत, जिसका हम लोग CRCTA भी कहते हैं। आ, तो ये याद रखिएगा। CRCTA अगर बेसिकली पूछा जाए होता क्या है, तो इसमें क्या है, इसमें सिंगल पॉइंट टैक्सेशन होगी। जितने भी motor cab, taxi, auto rickshaw आते हैं या स्टेट कैरेज बसेस होती हैं या स्टेट ट्रांसपोर्ट अंडरटेकिंग्स आ जाती है जिसमें STU जिसको कहते हैं, तो यहाँ पे क्या होगा, आ, ये इनकरेज करेगा ट्रैफिक को private vehicle to mass public transport. तो यानी कि ये इसीलिए ये यहाँ पे किया गया है। CRCTA अगर पूछा जाएगा कौन चार इंप्लीमेंट कर रही है, Haryana, NCT, national capital territory Delhi, Rajasthan और उत्तर प्रदेश। तो ये चार याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं। अभी हाल ही में कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ऐसी है जिसने नेशनल कैडेट कॉर्प्स NCC ने एक MOU साइन किया है? एनसीसी ने किस ऑर्गेनाइजेशन के साथ MOU साइन किया है ताकि वो अचीव कर सके universal goal of clean water bodies. अब देखो यहाँ पे क्या है, ये क्वेश्चन आपको या तो एज इट इज इस तरीके से फ्रेम दिख सकता है या फिर आपसे पूछा जाएगा कि यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने किस इंडियन ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलके ये अभी हाल ही में शुरू किया है क्या, universal goal of clean water bodies. अब एनसीसी यहाँ पे ये करने जा रहा है यूएनईपी के साथ, तो ये काफी इंपॉर्टेंट होगा। यूएनईपी के साथ मिलके कौन कर रहा है, होमवर्क लिख लीजिएगा, मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख के बताना यूएनईपी का हेडक्वार्टर कहाँ है, क्योंकि ये भी पेपर में बहुत बार पूछा गया है। नेक्स्ट पे आइए। अभी हाल ही में कौन सी स्टेट ऐसी है इंडिया की जिसका जो पहली बनी है और दुनिया की थर्ड फॉरेस्ट्री यूनिवर्सिटी होगी under university of forestry act 2022। India की पहली है, तो आप लोग यहां से समझ चुके होंगे कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बन चुकी है। कहां पे है ये? ये बनाई गई है तेलंगाना में। तेलंगाना में इसको बनाया गया है। तेलंगाना में एक साइट भी है रामप्पा टेम्पल, जो कि इंडिया की थर्टी नाइन्थ वर्ल्ड जो यूनेस्को हेरिटेज साइट्स हैं उसमें आई है। इंडिया की तरफ से थर्टी नाइन्थ है। टोटल कितनी है? टोटल चालीस है। फोर्टीथ कौन सी थी? वो थी ढोलावीरा।
ठीक है, धोलावीरा कहाँ पे है? गुजरात में है। और अभी तक धोलावीरा मिनिमम मैं आपको बता रहा हूँ, ये शायद से स्टार्टिंग जनवरी फरवरी में डिक्लेयर हुई थी, अभी तक मिनिमम चार से पांच एग्जाम्स में नेशनल लेवल और स्टेट लेवल के एग्जाम्स में ये पूछी जा चुकी है, तो ये याद रखिएगा। पहली जो यूनिवर्सिटी ऑफ फॉरेस्ट्री बनाई गई है ये ओपन की गई है तेलंगाना में, दुनिया की तीसरे नंबर पे है, तो ये भी याद रखना। इससे पहले अगर पूछा है दुनिया में कहाँ कहाँ पे ये है, तो रशिया में ये ऑलरेडी है और चाइना में ऑलरेडी है, और इंडिया अभी तीसरे नंबर पे आया है जिसने ये इनॉग्रेट करी है, तो ये भी याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं, ये क्वेश्चंस को आप लोग इस क्वेश्चन को भी मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, ये क्वेश्चन बनते हैं पेपर में, अक्टूबर के महीने में ये अवार्ड्स मिलते हैं, अक्टूबर में बहुत अवार्ड्स मिलते हैं। अभी आपके नोबेल प्राइज आ जाएंगे, जो एक्सपेक्टेड होता है कि एक क्वेश्चन आपको यहाँ से पूछा जाएगा ही जाएगा। सीबीटी एग्जाम्स में तो कंफर्म ये एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। पहली बात करते हैं, कौन सा एयरपोर्ट ऐसा है जिसने एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी अवार्ड जीता है 2022 का? Airport quality airport service quality award 2022 का जीता गया है कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट के द्वारा। ठीक है, कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट को ये अवार्ड दिया गया है मिशन सेफ गार्डिंग के तहत। यहाँ पे इस अवार्ड को स्पेशली रिकॉग्नाइज भी किया गया है, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन या इंस्टीट्यूट ऐसा है जिसने डेवलप करा है 1.6 kg micro processor controlled knees, यानी कि MPK and intelligent artificial limb, जिसको आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। किसने अभी हाल ही में किया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। रीजन क्या है, जिस तरीके से जो आपका साइंस एंड टेक आता है ना, उसमें ये क्वेश्चंस बनते हैं। साइंस एंड टेक में जरूरी नहीं है कि आपको स्पेस एजेंसीज के ऊपर ही क्वेश्चन बनेंगे, ये क्वेश्चन आपके उसमें कंसिडर किए जा सकते हैं। जो स्मार्ट लिम्स अभी बनाए गए हैं, ये किसके द्वारा बनाए गए हैं, किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा बनाए गए हैं, तो ये बनाया गया है इसरो के द्वारा। इसरो ने अभी हाल ही में इसको बनाया है। ठीक है, इसरो को याद रखिएगा। इसरो के अभी जो हेड हैं उनको बताओ। आज मैं आप जिस, जितना आपको होमवर्क दूंगा वो सारा स्टैटिक जीके की फॉर्म में होगा, ताकि आप लोगों का देखें कितना याद है। इसरो के हेड करंटली कौन है, उनका नाम कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में कौन सी स्टेट ऐसी है जिसने रिसेंटली अनाउंस करा है हमार बेटी हमार मान, यानी कि आर डॉटर आर प्राइड, ये किसके द्वारा अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है। देखो अब यहां पे अगर मैं बात करूं ना, अगर मान लीजिए आपके पेपर में एक क्वेश्चन आता है, आपको नहीं पता, अब आपको एक बेसिक आइडिया होगा कि किस जगह पे किस लैंग्वेज में बात की जाती है। अब हमार बेटी हमार मान जो है ये थोड़ी सी जो आपकी ना सेंट्रल इंडिया की अगर मैं बात अगर बात करूं तो ये जिस तरीके से बिहार, छत्तीसगढ़, झारखंड, इन तरीके की जगहों पे ये चीजें बोली जाती है, इस तरीके से बात की जाती है। महाराष्ट्र में मरा, मराठी आ जाती है, गुजरात में गुजराती आ जाती है, एमपी में भी कहीं हद तक इस तरीके से बात होती है। बट अगर ऑप्शनल अप्रोच से जाना, मान लो आप लोगों को नहीं पता इसका आंसर क्या है, पेपर में क्वेश्चन आया है, गेस करना है, तो जो एक स्मार्ट गेस होता है वो किस तरीके से होता है। गुजरात इसका आंसर नहीं होगा, महाराष्ट्र इसका आंसर नहीं होगा। अगर आप पेपर में दो ऑप्शंस को एलिमिनेट कर देते हैं, जो हमारी एलिमिनेशन अप्रोच है, तो आप इसको 110% मार्क करके आए। अगर नहीं किसी को पता तब भी आप लोग एक बार इसका आंसर दिमाग में सोच लो, फिर मैं आपको बताऊंगा इसका आंसर होगा क्या। तो इसका आंसर है छत्तीसगढ़। अब देखो कितने बच्चों का ये आंसर सही हुआ होगा, ठीक है। ये होती है हमारी ऑप्शनल अप्रोच। पेपर में ऐसा नहीं होता कि अक्कड़ बक्कड़ करके हम लोग आंसर मार्क कर दे, ये चीज भी सीखनी होती है। ये स्मार्ट वर्क होता है, ये तुक्का नहीं होता, ये स्मार्ट वर्क होता है। तो यहाँ पे बात की जाए हमार बेटी हमार मान, आवर डॉटर आवर प्राइड, ये किसके द्वारा किया गया है? छत्तीसगढ़ के जो सीएम है, क्या नाम है इनका, भूपेश बघेल जी। इन्होंने यहाँ पे इसको लॉन्च किया है। भूपेश बघेल ने अनाउंस किया है ये कैंपेन वुमेन सेफ्टी के लिए। तो ये याद रखना किस के द्वारा किया गया है, छत्तीसगढ़ के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट पे आ जाइए। अभी हाल ही में September 22 में आ, जो ऑस्कर अवार्डी थे एस्ले लुइस फ्लेचर, इनका निधन हो गया है। ये इन्हें किस मूवी के लिए ऑस्कर मिला था? पेपर में ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, ये क्वेश्चन मार्क है नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में। अब पेपर में क्वेश्चन क्या बनता है, पेपर में ये पूछा जाएगा कि जो लुइस फ्लेचर थे ये किस फील्ड से रिलेटेड है। जितनी भी ऑबिचुअरीज पे क्वेश्चंस बनते हैं वो आपके किस पे आते हैं कि बताइए ये किस फील्ड से रिलेटेड है। ऑप्शन में दे दिया जाएगा कि क्या ये पॉलिटिशियन है, क्या ये ऑथर हैं, क्या ये एक्टर हैं, या फिर या फिर आ, कोई भी इस तरीके से बन सकते हैं। तो याद रखना ऑबिचुअरीज का हम लोग ये इस तरीके से फ्रेम करते हैं ताकि आपको थोड़ा सा सोचना पड़े। अब मूवी अगर आप लोग याद करोगे तो पेपर में आपको ये चीज स्ट्राइक कर ही जाएगी। इनको बहुत सारे अवार्ड्स मिल चुके हैं ऑलरेडी। कौन सी मूवी के लिए मिला था इन्हें? इन्हें मिला था one flew over the cuckoo's net के नेस्ट के लिए अवार्ड। तो ये याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा। ऑबिचुअरीज पे क्वेश्चंस आपका सीबीटी एग्जाम्स में भी गारंटी देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट पे आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की अगर हम बात करें, एंटीओदया दिवस जो है 2022 का, ये सेलिब्रेट किया गया था 25 September के दिन। 106वीं जन्म दिवस जो बर्थ एनिवर्सरी था उसको सेलिब्रेट करने के लिए। तो किसके द्वारा ये किया गया था, किसकी बर्थ एनिवर्सरी को करने के लिए, या फिर अगर बात की जाए 25 September को किसकी बर्थ एनिवर्सरी जो है वो मनाई जाती है, तो ये मनाई जाती है पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी के जन्म दिवस के दिन, ठीक है। आ, और एंटीओदया का अगर पूछा जाए आ, कि एंटीओदया का मतलब क्या हुआ, तो एंटीओदया का मतलब होता है the rise of the last person. अगर इंग्लिश में इसका मैं मीनिंग बताऊं तो ये याद रखना। तो ये डे अगर पूछा जाए क्यों मनाया जाता है, इस डे का मेन एम होता है ताकि हर एक जो वीकेस्ट सेक्शन है सोसाइटी को उन तक पहुंचा जा सके और उनको भी मतलब मौका दिया जाए ग्रोथ का, और कोई भी ऐसा इंसान पीछे ना रह जाए जो कि इसको ना कर सके। The life of the last person, तो यही चीज मैंने आपको बताई थी। एंटीओदया दिवस कब मनाया जाता है? 25 सितंबर के दिन मनाया जाता है हर साल। नेक्स्ट पे आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की अगर मैं बात करूं, which state was recently awarded the Ayushman Utkrishta award 2022 for effective implementation of Ayushman Bharat scheme. तो हर साल की तरह इस साल ये अवार्ड जो था ये दिया गया है, आयुष्मान उत्कृष्टता अवार्ड 2022 का मिला है, जिसने भी आयुष्मान भारत की जो स्कीम है बहुत अच्छे से इसको किया है। तो किसके द्वारा की गई है? ये किया गया है उत्तर प्रदेश के द्वारा। उत्तर प्रदेश को ये अवार्ड मिला है, इन्होंने इस स्कीम को बहुत अच्छे तरीके से इंप्लीमेंट किया है। उत्तर प्रदेश के सीएम कौन है? योगी आदित्यनाथ, ये आप लोगों को पता होगा। लेकिन उत्तर प्रदेश की अगर बात की जाए गवर्नर कौन है, तो गवर्नर कौन है इस समय? वो है आनंदी बेन पटेल, ठीक है, ये भी याद रखना। बहुत सारे डांस फॉर्म्स भी यहाँ पे फेमस हैं, जिसमें आपका नौटंकी नकल आ जाता है, ख्याल आ जाता है, तो ये इस तरीके के डांस फॉर्म्स भी हैं। जल्दी मैं आप लोगों को फेस्टिवल्स वगैरह पे भी एक लेक्चर ले आऊंगा जिसमें आप लोगों को सारा कवर करवा दूंगा। नेक्स्ट के ऊपर बात करते हैं, अभी हाल ही में कौन सी पर्सनैलिटी ऐसी है जिन्हों जिन्हें first Queen Elizabeth second women of the year award दिया गया है। ये एशियन अचीवर्स अवार्ड है, यहाँ पे इन्हें दिया गया था। देखो ये अवार्ड इंडियन ओरिजिन की जो होम सेक्रेटरी है इस समय उन्हें मिला है। क्या नाम है इनका? इनका नाम है स्वेला ब्रेवमैन। इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। पहला क्वीन एलिजाबेथ सेकंड, ये एलिजाबेथ सेकंड उनका नाम में है, पहला अवार्ड दिया गया है ये आ, इस फील्ड में। तो देखो जब भी इस तरीके का अवार्ड पहली बार दिया है, मिला किसको है, इंडियन ओरिजिन की है, तो ये क्या हो जाते हैं, ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। पेपर में ये चीजें ही आती हैं हाईलाइटेड, फिर वो आपका Ssc सीजीएल का करंट अफेयर्स हो या फिर कोई भी पेपर हो जो आमतौर पे कंडक्ट करवाते हैं, उसमें इसी तरीके के क्वेश्चंस आप लोगों को देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, in September 2022 National Aeronautics and Space Administration NASA के द्वारा जो इनका डार्ट चल रहा है, जो दुनिया का पहला प्लानिटरी डिफेंस टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन है, ये सक्सेसफुली क्रैश हो गया इनटू द एस्टेरॉइड डायमोफोस में। अब डार्ट जो है इसमें आर स्टैंड्स फॉर व्हाट, ये मैंने आपको साइंस एंड टेक्नोलॉजी में भी शायद मैंने आपको इसके बारे में पढ़ाया था। अब यहाँ पे जो ये बेसिक चीज है जिसको शुरू किया गया था, ये जो डार्ट आप लोग देखते आ रहे हैं, इसकी भी एक फुल फॉर्म है। इसकी फुल फॉर्म क्या है? इसकी फुल फॉर्म है डबल एस्टेरॉइड रीडायरेक्शन टेस्ट। तो यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे सही आंसर है, नासा का। अब यहाँ पे पेपर में पूछा जाता है कि बताओ ये किसका जो है मिशन था या किसका यहाँ पे पूरा ये डेमोन्स्ट्रेशन थी। तो यहाँ पे ये पेपर आप लोगों ने अभी JKPSC के द्वारा जो जेकेएस का पेपर हुआ उसमें भी देखा होगा, मैथ्स लॉ फॉलोइंग करके आया था, और ये साइंस एंड टेक के क्वेश्चंस बनते हैं पेपर में। नेक्स्ट पे आइए, आपके सिलेबस में ये चीज गिवन है। With what is the theme of forty second World Tourism Day? World Tourism Day कब मनाया जाता है? 27 सितंबर 2022 को। इस बार इसकी थीम क्या थी?
इस बार इसकी थीम थी आपका जो वर्ल्ड टूरिज्म डे मनाया गया है, रीथिंकिंग टूरिज्म, इसका इस बार की जो थीम थी वो बनाई गई है। अब यहाँ पे एक चीज और, हर साल एक होस्ट कंट्री होती है वर्ल्ड टूरिज्म डे की, ठीक है। इस बार वो होस्ट कंट्री कौन सी थी, होस्ट कंट्री कौन सी थी वर्ल्ड टूरिज्म डे की इस बार? तो वो थी इंडोनेशिया। ये भी याद रखना, इंडोनेशिया इस बार क्या थी, होस्ट कंट्री थी। ये किसका इनिशिएटिव है? ये world tourism organisation, United Nation world tourism organisation का है, UNWTO। और ये है आपका होमवर्क। बताओ इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, आपका होमवर्क है ये, ठीक है। तो ये हर साल ऑब्जर्व किया जाता है सत्ताईस सितंबर के दिन, तो ये याद रखना। नेक्स्ट पे आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट की अगर हम बात करें, अभी हाल ही में कौन सी इंडियन नेवल शिप थी जो रिसेंटली पार्टिसिपेट करा था, जिसने कैपेसिटी बिल्डिंग एक्सरसाइज में operational south readiness conducted by combined maritime forces CMF Seychelles के द्वारा। तो इंडिया की तरफ से कौन सी गई थी यहाँ पे? सुनैना गई थी यहाँ पे, आईएनएस सुनैना यहाँ पे पार्टिसिपेट करने के लिए गई थी, तो इसको याद रखिएगा। इसके अलावा हुआ कहाँ पे था ये, तो सेशल्स में ये कंडक्ट करवाई गई थी, तो ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, which one of the following points are correct with respect to the Lata Mangeshkar award as of September 2022। देखो लता मंगेशकर अवार्ड इस बार मिले हैं, किसे ये अवार्ड दिए गए हैं आपको ये बताना है। सबसे पहली चीज, प्लेबैक सिंगर जो शैलेंद्र सिंह थे उन्हें ऑनर किया गया है इस अवार्ड के साथ, ये बिल्कुल सही है, यानी कि ऑप्शन नंबर वन आपका बिल्कुल सही है। दूसरी चीज अगर हम बात करें यहाँ पे, the duo of Indian film music composer Anand Milind and Srivastava is honoured with, तो आनंद मिलिंद को भी इस अवार्ड से किया गया है और कुमार शानू को भी दिया गया है ये अवार्ड। अब आपको पेपर में क्या चीज याद रखना है, आंसर तो इसका हो गया ऑप्शन नंबर डी। पेपर में क्या पूछा जा सकता है? पेपर में पूछा जा सकता है कि 2021 के लिए किसे मिला था, 2020 के लिए किसे मिला था और 2019 के लिए किसे मिला था। तो, तो ये तीनों आपको एक सीक्वेंस में याद रखने हैं। अगर पूछा जाएगा लता मंगेशकर अवार्ड 2021 का किसे मिला है तो वो कुमार सानू को मिला है, 2020 का किसे मिला था तो वो मिला है यहाँ पे आनंद मिलिंद को, 2019 का किसको मिला तो वो मिला है शैलेंद्र सिंह को। तो ये तीनों याद रखना, आ, किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है। ये नेशनल लेवल अवार्ड है आ, आ, म्यूजिक फील्ड में जो दिया जाता है, तो इसको आ, याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड की अगर हम बात करें, हाल ही में मोहम्मद बिन सलमान अल सऊद जो हैं ये प्राइम मिनिस्टर बने हैं किस कंट्री के? तो जो क्राउन प्रिंस है सऊदी अरेबिया के, आ, इन, इन्हें ही एज अ प्राइम मिनिस्टर जो है डिक्लेयर कर दिया गया है। कहाँ के बने हैं? तो ये बने हैं सऊदी अरेबिया के, ठीक है। तो ये भी याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं, आ, एक सेकेंड रखिएगा जी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्थ पे आते हैं। अभी हाल ही में जो यूनाइटेड मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स के द्वारा फगान सिंह के द्वारा एक लॉन्च किया गया है जलदूत ऐप, ठीक है, और ये जो जलदूत ऐप ई ब्राउजर भी जो है वो लॉन्च किया गया है for monitoring and monitoring of ground water tables across India. तो ये किस मिनिस्ट्री के द्वारा एक ऐप को लॉन्च किया गया है, यानी कि ग्राउंड वाटर ऐप अभी हाल ही में जिसको लॉन्च किया गया है जिसका नाम जलदूत है, ये किस किस मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च की गई है, कौन सी दो मिनिस्ट्रीज हैं जिन्होंने यहाँ पे किया है। तो देखो एक तो यहाँ पे किया गया है एमओआरडी के द्वारा और मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज के द्वारा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही आंसर होगा। जल शक्ति ने यहाँ पे नहीं किया। कंफ्यूजन हो सकती है जलदूत को लेके, आप लोग सोच सकते हैं कि जल शक्ति डिपार्टमेंट ने किया होगा, नहीं ऐसा नहीं है, पंचायती राज और रूरल डेवलपमेंट ने किया है। मिनिस्टर्स की अगर बात करें, रूरल डेवलपमेंट के हैं गिरिराज सिंह जी, ठीक है, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी कहाँ पे है? इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है बेगूसराय। बेगूसराय कहाँ पे है? बेगूसराय है बिहार में। और पंचायती राज की अगर मैं बात करूं, पंचायती राज के कौन है वो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताना, वही है, आप लोग बताना कमेंट बॉक्स में कि इस समय कौन है पंचायती राज के मिनिस्टर। चलो ये होमवर्क है आप लोगों के लिए। नेक्स्ट पे आते हैं। अभी हाल ही में क्या थीम थी वर्ल्ड रेबीज डे की, जो कि ऑब्जर्व किया गया जाता है 28 सितंबर के दिन। रेबीज डे की जो थीम थी हर साल इसको ऑब्जर्व किया जाता है किस डेट पे? 28 सितंबर पे। थीम क्या थी? Rabies one health zero death. इस बार इसकी अगर आपसे पेपर में क्वेश्चन पूछा जाए इंडिया की फर्स्ट स्टेट कौन सी है जो कि रेबी फ्री रेबीज फ्री बनी थी, ये पिछले साल बनी थी, कौन सी थी? गोवा। इसको भी याद रखना, गोवा थी जो कि रेबीज फ्री बनी थी। अब एक और चीज बताओ, आ, ये क्यों मनाया जाता है? एंटी रेबीज वैक्सीन बनाया था, किसने बनाया था? आप लोगों ने नाम इनका सुना होगा, लुइस पाश्चर के द्वारा ये बनाया गया था और इनकी डेथ एनिवर्सरी के दिन ये चीज को ऑब्जर्व किया जाता है, ठीक है। इन्होंने ये अवार्ड, ये वैक्सीन बनाया था एंटी रेबीज को और 28 सितंबर को हर साल ये ऑब्जर्व किया जाता है, ठीक। नेक्स्ट पे आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 26 की अगर मैं बात करूं, अभी हाल ही में, एक सेकेंड, अभी हाल ही में किसको चेंज मेकर अवार्ड मिला है United Nation Sustainable Development Goals Action Award के द्वारा, और ये आप लोग मार्क कर दीजिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट के लिए, ठीक है। ये जो अवार्ड दिया गया है ये इंडियन है सृष्टि बख्शी, ठीक है, जिनको आप यहाँ पे देखते हैं, सृष्टि बख्शी को ये अवार्ड दिया गया है। ये वुमेन राइट एक्टिविस्ट है इंडिया से और इन्हें अवार्ड दिया गया है United Nations Sustainable Development Goal के द्वारा एक्शन अवार्ड्स के तहत। जर्मनी में अवार्ड्स कंडक्ट हुए थे, लेकिन ये इसको आप मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क कर देना, ये आपको पेपर में देखने को मिल सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है हर एक एग्जाम के लिए, फिर वो बैंकिंग हो या कोई भी एग्जाम हो। रीजन क्योंकि एक बहुत बड़ा अवार्ड है United Nation Sustainable Development Goals का अवार्ड, एक्शन अवार्ड दिया गया है, चेंज मेकर कैटेगरी में दिया गया है किसे? सृष्टि बख्शी को। और ये भी पूछा जा सकता है डायरेक्ट भी कई बार पेपर में कि सृष्टि बख्शी अभी न्यूज में थी रिसेंटली, ये कौन है? तो ये भी याद रखना, ये वुमेन राइट्स एक्टिविस्ट हैं, ठीक है। तो ये भी चीज को याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 27 के ऊपर अगर हम बात करें, name the personality who was recently appointed as India second chief of defence staff. Bipin Rawat ji के निधन के बाद पहले ये दूसरे chief just chief of defence staff बने हैं। तो इनका नाम क्या है? लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान इनका नाम है, ये बने हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि ये बहुत दिनों तक पोस्ट जो थी वो वैकेंट रही थी, आ, तो ये भी याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में 16 अटर्नी जनरल कौन बने हैं for the India by the president of India. अब देखो ये होता क्या है, पेपर में कई बार पूछा जाता है कि कौन अपॉइंट करता है अटर्नी जनरल को, तो ये प्रेसिडेंट करते हैं, ये तो आपको बेसिक में आता है। प्रेसिडेंट कौन है इस समय? द्रौपदी मुर्मू, ठीक है। ये सेकंड वुमेन प्रेसिडेंट है, ये भी याद रखना, और पहली ट्राइबल वुमेन है जो कि प्रेसिडेंट बनी है। अब यहाँ पे बात करते हैं कि किसे बनाया गया है अटर्नी जनरल, तो ये बनाया गया है आर वेंकटरमनी को, तो ये भी याद रखिएगा। सिक्सटी, और ये कौन से बने हैं? ये सिक्सटीन्थ अटर्नी जनरल बने हैं हमारी देश के। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 29 के ऊपर अगर हम बात करें, इस बार की क्या थीम थी वर्ल्ड हार्ट डे की? ये 29 सितंबर को मनाया जाता है, 29 सितंबर को ऑब्जर्व किया जाता है वर्ल्ड हार्ट डे। तो ये इसकी थीम क्या थी? Use heart for every heart, ठीक है। ये जितने भी डेज हैं ये काफी इंपॉर्टेंट हैं, ये पूछे जाते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अभी हाल ही में कौन सी स्टेट ऐसी है जिसमें highest number of foreign tourist आए थे 2021 में, as per the report title India tourism statistics 2020, जो कि वाइस प्रेसिडेंट ने रिलीज करी है। और वाइस प्रेसिडेंट का नाम भी याद रखना, जगदीप धनखड़, ठीक है। अब ये कौन सी ऐसी आ, स्टेट है जिसमें सबसे ज्यादा फॉरेन विजिटर आए थे, तो वो है आपकी तमिलनाडु। पहला नाम, एक तो अगर बात करें highest number of foreign sorry highest number of foreign visitor आए थे आपके महाराष्ट्र में, ठीक है। महाराष्ट्र में फॉरेन विजिटर आए थे। और अगर हम बात करें डोमेस्टिक टूरिस्ट की, तो वो कहाँ पे आए थे? पहले नंबर पे अगर बात की जाए तो महाराष्ट्र है, दूसरे पे तमिलनाडु है। बट ओवरऑल जो स्टैटिस्टिक्स रिपोर्ट आई है इसका आंसर आप बोथ वन एंड टू भी मार्क कर सकते हैं, इन दोनों में सबसे ज्यादा आए थे। अगर ऑप्शन में आपको मान लीजिए ये ऑप्शन नहीं दिखता तो महाराष्ट्र को आप लोग मार्क कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर हम बात करें जो डोमेस्टिक टूरिस्ट है टूरिस्ट हैं वो भी बहुत ज़्यादा बड़े हैं। और अगर इसी स्टैटिस्टिक्स की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा लोग जो है किस जगह पे गए। अब एक और चीज़ की बात की करते हैं, ताजमहल के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। ताजमहल जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, इसको भी यूनाइटेड यूनेस्को के द्वारा रैंक वन कर रखा गया। अब जो टॉप दस most popularly centrally protected ticketed monuments आते हैं उसमें, तो ठीक है, ताजमहल को यहाँ पे किया गया। मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म की बात की जाए तो जी किशन रेड्डी इस समय क्या है, इसके मिनिस्टर हैं। सिकंदराबाद तेलंगाना इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। ये रिपोर्ट रिलीज किसके द्वारा की गई ये भी पता होना चाहिए। तो ये थे हमारे September लास्ट वीक के इंपॉर्टेंट Current Affairs. बहुत जल्द मैं आपको कल ही अक्टूबर फर्स्ट वीक के भी यहाँ पे आपको सेंड कर दूंगा, आप लोग उसको पढ़ सकते हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक, अगर आप लोग चाहते हैं, देखो बहुत सारे बच्चे मुझे कह रहे हैं कि Ssc सीजीएल का एक कोर्स निकाला जाए। मैं आपको बता दूं Ssc सीजीएल का कोर्स आपका सेम वीएलडब्ल्यू की तरह है। आप उसको अगर अच्छे से पढ़ लेते हैं, मैं आपको गारंटी दे देता हूं कि आप टीयर वन का जो एग्जाम है उसको आप आसानी से क्वालिफाई कर सकते हैं। वो क्वालिफाइंग नेचर का ही है। तो जो लोग इसकी डिमांड कर रहे हैं आप लोग इस कोर्स को भी ले सकते हैं। हमारी ऐप पे ही जाके सेम सिलेबस है, कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं है, बस कंप्यूटर सेक्शन आपको Ssc सीजीएल टायर वन में नहीं आएगा, बाकी सब सेम है। तो इसके टेस्ट भी मैं आपके यहाँ पे अपलोड होना शुरू हो चुके हैं। तो ये थी हमारी आज की क्लास। अभी अगर आपको ये पसंद आता है तो इसको लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, और इस चैनल पे अगर आप लोग नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और आप लोगों के प्यार की वजह से हम लोग जे एंड के का सबसे बड़ा चैनल एजुकेशन कैटेगरी में बन चुके हैं। तो थैंक यू वेरी मच आपका इस प्यार के लिए। इस प्यार को बनाए रखना, आप लोगों की मेहनत और आप लोगों का प्यार और हम लोगों की मेहनत के साथ हम इसको और आगे तक लेके जाएंगे। Okay guys, see you soon, bye bye, take care, all the best, have a nice day, take care.